Hello friends, welcome to study side effect channel. Channel को सब्सक्राइब कर लो, स्पेशली फॉर द TISSNET. आज इस वीडियो में जो टिसनेट दे चुके हो उसके नेक्स्ट जो प्रोसेस है online assessment and online personal interview, उसकी प्रिपरेशन कैसे करें उस पर डिटेल वीडियो है, ठीक है। और एक वीडियो लाऊँगा जिसमें ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं बताऊँगा, ठीक है, उसे भी देखना। अभी अपलोड नहीं हुआ है वो, वो अपलोड करूँगा। और जो भी कट ऑफ रहेगा उसकी अब तो सोचकर फ़ायदा नहीं है, जिनको सिलेक्शन होगा तो वो ठीक है, जिनको नहीं होगा नेक्स्ट ईयर प्रिपरेशन करना होगा। और आपको बता दूँ या नेक्स्ट प्रोसेस का वेटेज और वेटेज के बारे में बता दूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो भी आप टिसनेट देने जा रहे हो, वीडियो मैंने बताया था कि कैसे आप अपना सिलेक्शन पक्का कर सकते हो। अगर आप टिसनेट के कट ऑफ से ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स ला रहे हो, मतलब कट ऑफ तो मान लो कट ऑफ गया फोर्टी, आप ला रहे हो सिक्सटी या आप ला रहे हो फिफ्टी, तो आपका वेटेज बढ़ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो इससे आपका क्या हो जाएगा, आपका सिलेक्शन में वेटेज बढ़ जाएगा, सिलेक्शन जो मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें वेटेज बढ़ा मिलेगा। तो जिन्होंने भी अच्छा परफॉर्म किया है उनका तो फ़ायदा होगा ही होगा, क्योंकि यहाँ पे टिसनेट का भी वेटेज लिया जा रहा है और सबसे ज़्यादा वेटेज टिसनेट का ही है। अब ये तो कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका होगा वहाँ पे रिफ्लेक्शन देना होगा और एक ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू होगी, दोनों ही हंड्रेड मार्क्स के हैं और एक में ट्वेंटी परसेंट वेटेज है और इंटरव्यूअर के हाथ में थर्टी परसेंट वेटेज है। तो यहाँ पे इंटरव्यूअर को जो भी आपके इंटरव्यू लेंगे उनका थर्टी परसेंट वेटेज है, ठीक है। इतना तो समझ आ गया होगा आपको कि अब दोनों में मुझे अच्छा परफॉर्म करना ही पड़ेगा, तभी मेरिट लिस्ट में नाम आएगी, क्योंकि बहुत ही लिमिटेड सीट होते हैं टिस के, ठीक है, विथ रिजर्वेशन भी रहते हैं। तो आपको अच्छे से अच्छे परफॉर्म करने पड़ेंगे ताकि अपने कैटेगरी में आप सिलेक्ट हो जाओ। और देखते हैं क्या है ONLINE ASSESSMENT। और जो भी बोल रहे थे ये डेट्स के बारे में, मैं तो आपको पहले बताया हूँ कि मार्च एंड में नहीं तो अप्रैल फर्स्ट वीक में आ जानी चाहिए आपके रिज़ल्ट पे। वैसे तो इन्होंने वेबसाइट में बताया है कि आपका ONLINE ASSESSMENT जो होगा at held in the month of April 2023, यानी टू अप्रैल के एंड में हो सकता है या मिड में, कभी भी हो सकता है। तो तैयारी अब स्टार्ट कर देनी चाहिए। क्यों मैं बता रहा हूँ अभी से स्टार्ट करनी चाहिए? आ, देख, एक एग्जांपल लेता हूँ, एग्जांपल के तौर पे समझाता हूँ और सारी बातें ये वीडियो में बताऊँगा और आप लोग देख लेना पूरा कंप्लीट वीडियो ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो जाए।
अब जिन्होंने पता ही आपको कि आप थ्री मैक्सिमम कोर्स में अप्लाई कर सकते हैं, तीन से ज़्यादा आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर किसी स्टूडेंट का फर्स्ट जो भी उन्होंने प्रेफरेंस में डाला होगा कि मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस ये है, सेकंड प्रेफरेंस ये प्रोग्राम है, मान लो कि फर्स्ट एच आर एम रखा होगा किसी ने, सेकंड मान लो एनालिटिक्स रखा होगा, थर्ड हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन रखा होगा, ऐसा कोई मान लो एक कोई कैंडिडेट है। अब जिनका भाई तीनों में कट ऑफ क्लियर हो रहा है, तीनों का कट ऑफ क्लियर हो रहा है, तो उनको मैं बता दूं आपको अभी से ही प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि आपको तीनों का ही सेपरेटली ONLINE ASSESSMENT का ONLINE ASSESSMENT होगा, तीनों में ONLINE ASSESSMENT होगा और ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू होगा, ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू होगा। देख लो यहाँ पे online ASSESSMENT and online personal interview is conducted separately for each program applied, ठीक है। यानी जिस भी प्रोग्राम में आपने अप्लाइड किया हो उसका online ASSESSMENT and online personal interview होगा, और किसका होगा, जो TISSNET क्वालिफाई कर चुके हैं उनका होगा। तो TISSNET तो हो चुका है, और अब मान लो जो भी कोई भी कैंडिडेट का एचआर भी सिलेक्ट हो रहे हो, और एचआर का सिलेक्ट हो रहे हो तो बाकी सब में सिलेक्ट हो रहे हो, ये तो नॉर्मल बात है, क्योंकि एचआर की सबसे हाई कट ऑफ होती है। अगर आपने दो कोर्स नीचे डाउन में कुछ और भी कोर्स रखे तो आप तीनों में तीनों सिलेक्ट हो रहे हो। किसके लिए? ONLINE ASSESSMENT के लिए और पर्सनल इंटरव्यू के लिए। फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए अभी सिलेक्ट नहीं हो रहे हो, ठीक है। तो आपको तीनों का ही प्रिपरेशन करना होगा, क्योंकि किसी को पता नहीं है कि मेरा एचआर में तो कट ऑफ क्लियर हुआ हूँ, लेकिन फाइनल मेरिट लिस्ट में मेरी नाम आएगी कि नहीं आएगी, ये तो किसी को भी मालूम नहीं होगा। तो तीनों का आपको प्रिपरेशन करना है, और डिफरेंट डिफरेंट फील्ड भी है, तो आपको तैयारी कर देनी चाहिए। कैसे करनी है बताऊंगा मैं, ठीक है। तो ये तो आपको समझ आ गया होगा कि अगर मैं दो प्रोग्राम में सिलेक्ट हो रहा हूँ तो दो ONLINE ASSESSMENT होगी और दो पर्सनल इंटरव्यू होगी। अगर मैं एक में सिलेक्ट हो रहा हूँ तो एक ONLINE ASSESSMENT होगी और एक, अ, पर्सनल इंटरव्यू होगी। किसकी होगी? जिस पे आप सिलेक्ट हो रहे हो, जिसकी आप कट ऑफ क्लियर कर रहे हो उस प्रोग्राम की होगी, ठीक है। ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा मुझे लगता है, ठीक है। और आपको ये बता दूं, ये थर्टी परसेंट वेटेज ना ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू के हाथ में है, और वो कौन होंगे ये भी बताया है, वो, वो कौन होंगे ये तो मालूम नहीं है, लेकिन थ्री मेंबर का पैनल होते हैं। कहाँ गया वो पॉइंट?
हम्म, कहाँ गया ये रहा, थ्री मेंबर पैनल होंगे, थ्री, जिसमें से आप जिस भी कोर्स का अप्लाई कर रहे हो ना, उस उनके तो एक ना एक प्रोफेसर ज़रूर होंगे जो कोई सा भी एक सब्जेक्ट टीच कर रहे होंगे उस प्रोग्राम में, एक ना एक प्रोफेसर रहते हैं, ज़रूर रहते हैं। तो याद रखना, अगर आप सिलेक्ट हो गए तो बोलोगे सर आपने मेरे इंटरव्यू में इंटरव्यू लिया था, क्योंकि वो किसी ना किसी सब्जेक्ट को टीच करते हो आपके इंटरव्यू में भी रहते हैं। तो अच्छे से प्रिपरेशन करो और जो भी बोलना है पर्सनल इंटरव्यू में, वैसे तो मैं क्वेश्चन लाऊँगा, उसकी प्रैक्टिस करना ही है आपको, ताकि आप अच्छे से परफॉर्म करो। अच्छे से परफॉर्म करोगे तो सिलेक्शन पक्की। नेक्स्ट, अब आ, ये तो हो गया आपका डेट बता ही दिया हूँ कि या तो अप्रैल मार्च एंड, नहीं तो अप्रैल फर्स्ट वीक तक तो आ जानी चाहिए, ठीक है। और अब आते हैं ONLINE INTERVIEW और ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू। यहाँ पर खुद वेबसाइट जाकर पढ़ो, तुम्हें भी ये डॉक्यूमेंट दिखेगी, ये पेज दिखेगा ऐसा लिखा हुआ, आपको समझना वहीं से है और कहीं से नहीं समझना है। क्या होगा, ONLINE ASSESSMENT होगा, will be conducted approximately twenty to thirty minutes by three member panel. The main objective of online assessment to assess the candidate, ठीक है, सूटेबल है कि नहीं है, इंटरेस्टेड इन स्टडीज़ है कि नहीं, चूजन प्रोग्राम, जो भी चूजन प्रोग्राम में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जैसे कि ये ONLINE ASSESSMENT और ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू ये कोविड से पहले नहीं होता था। वहाँ पर क्या होता था, ये कोविड के चलते ये सब ऑनलाइन हो चुका है। तो वहाँ पर आपको जिस कैंपस में आप सिलेक्ट होते थे वहाँ पर जाकर आपको, आपको एक ऐसे दी जाती थी। वैसे तो एचआरएम में जीडी भी होता था, लेकिन ग्रुप डिस्कशन, लेकिन अब तो ONLINE ASSESSMENT होगी, ठीक है। और, और वहाँ पर जाकर एक ऐसे राइटिंग दी जाती थी, उस पर आपको ऐसे लिखने रहते थे। तो ऐसे जिनको अच्छी से आती थी या नहीं भी आती थी, लिख कर आते थे। अब यहाँ पर क्या है, आपको आपके ONLINE ASSESSMENT आपके टीचर्स के सामने आपको उस टॉपिक जो भी दिए जाएँगे उस पर आपको बोलना है, लेकिन कौन से टॉपिक दिए जाएँगे, तो ये यहीं पे ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और इसी बात को मैं समझाने आया हूँ। तो आपका ट्वेंटी टू थर्टी मिनट चलेगा ये, ये प्रोसेस ना, ट्वेंटी टू थर्टी मिनट चलेगा एक इंसान, एक कैंडिडेट का।
जिसमें से रिफ्लेक्शन देना रहेगा आपको टू टू थ्री मिनट्स का ओनली। अब समझ लो वो टू टू थ्री मिनट्स कितने इंपॉर्टेंट है आपके सिलेक्शन के लिए। अगर आपने टू टू थ्री मिनट में ऐसी पॉइंट को आपने बात नहीं की या जिस, और यहाँ पर देख लो, सबसे पहले मैं बता दे रहा हूँ, इसको बताने से पहले मैं बता दे रहा हूँ, panel member will give a topic relevant to the program of studies and जो भी प्रोग्राम में आपने अप्लाई किया हो, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में अप्लाई किया तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा। आपने डेवलपमेंट स्टडीज से अप्लाई किया, मीडिया एंड कल्चर स्टडीज़ के लिए आपने अप्लाई किया उससे रहेगा, सोशल एंटरप्रेन्योरशिप रहेगा, रूरल डेवलपमेंट, तो उससे ही बनेगा। जिस प्रोग्राम में आप अप्लाई किए हो उसी प्रोग्राम को ही चेक करने के लिए ये आपका ONLINE ASSESSMENT है, क्योंकि आपने जिसमें भी अप्लाई किया, क्यों अप्लाई किया है ये भी तो जानना है ना टिस ने, प्रोफेसर को तो ये भी जानना है कि आपने क्यों अप्लाई किया है। क्या आपको कॉलेज ने थोड़ी ना कहा है कि आप रूरल डेवलपमेंट में अप्लाई करो, आप एचआरएम में अप्लाई करो, आप सोशल एंटरप्रेन्योरशिप में अप्लाई करो। आपने खुद चूज़ किया है कि मैंने, मुझे इसमें इंटरेस्ट है, मैं इसलिए इस पर अप्लाई कर रहा हूँ। आप यही जानना है उनको कि आपने क्यों अप्लाई किए हो, ठीक है, यही तो जानना रहेगा। और इससे ज़्यादा आप वो जान के क्या करेंगे, आप, आप कितने सूटेबल हो या इंटरेस्ट कितना है आप इस जो भी एम ए प्रोग्राम कर रहे हो, क्योंकि आप मास्टर्स की प्रोग्राम कर रहे हो, बैचलर्स की नहीं, तो आपको बहुत ही नॉलेज हो चुका है कि आप क्यों चूज़ किए हो, तो यही जानना है, ठीक है। और टॉपिक जो रहेंगे आप ही के जो प्रोग्राम से स्पेशलाइजेशन के टॉपिक रहेंगे, तो आप कैसे उसके बारे में भी बताऊंगा। तो टू टू थ्री मिनट्स आपको रिफ्लेक्शन देना है, ठीक है। अगर मान लो किसी स्टूडेंट को उस टॉपिक के बारे में नहीं कुछ मालूम है, ठीक है, तो वो सेकेंड टॉपिक के बारे में, अ, आपके जो ONLINE ASSESSMENT ले रहे हैं वो पूछ सकते हो कि सर मुझे इस टॉपिक के बारे में मालूम, अ, मैं सेकेंड टॉपिक के, अ, क्वेश्चन जानना चाहता हूँ, ठीक है, इसके बारे में नहीं बोल सकता, ठीक है, तो सेकेंड टॉपिक, लेकिन थर्ड टॉपिक नहीं दी जाएगी, यानी आपके पास दो ही टॉपिक रहेंगे। या तो उसके बारे में आपको मालूम है तो आप अच्छे से बोल दो दो तीन मिनट, नहीं मालूम है तो आप सेकंड चॉइस के लिए जाओ, थर्ड चॉइस आपको नहीं दिए जाएंगे। तो दो से तीन मिनट आपको मेरिट लिस्ट की और समझ लो ये दो से तीन मिनट में आपको मेरिट लिस्ट तक पहुंचा देगी। और प्रिपरेशन करने के लिए मैं आपको बोला हूं कि ये आप जो भी आप प्रोग्राम पढ़ रहे हो उससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स क्या है हमारे कंट्री में, ये लिख लो। जो भी प्रोग्राम में अप्लाई कर रहे हो उससे रिलेटेड क्या प्रॉब्लम है, आपके पास क्या सॉल्यूशन है, इससे रिलेटेड जो भी अप्लाई किया उससे रिलेटेड क्या करंट अफेयर्स है जो अभी न्यूज़ में चल रहा है, ठीक है, क्या न्यूज़ में आ रहा है, करंट अफेयर्स, प्रॉब्लम, सॉल्यूशन, ठीक है, उससे रिलेटेड कुछ फैक्ट हो, ये सब कुछ आपको प्रिपरेशन करना है, ठीक है। ये सब नहीं करोगे तो आप समझ लो कि दो तीन मिनट में आप जाओगे और कुछ अच्छी तरीके से बातों को रख नहीं पाओगे तो आप कैसे आपको मार्क्स मिलेंगे। मानते हैं कि TISSNET में आप अच्छा परफॉर्म किए हो, लेकिन अगर आप यहाँ पर जाकर आप अच्छे से परफॉर्म नहीं करोगे तो यहाँ पे तो आपका, यहाँ पे तो आपको मशीन कोई क्वेश्चन असेस नहीं कर रहा है, यहाँ पे आपको नॉलेज असेस कर रहे हो। आप कितने नॉलेज रखते हो, आप कितने मतलब एनालिटिकल सोचते हो, ये बातों का ध्यान रखना है। तो प्रॉब्लम, सॉल्यूशन, फैक्ट्स, और इसके बारे में बताऊंगा कि ये कैसे मन में आएगा आपको कि मैं, और आपको ये रिफ्लेक्शन का टॉपिक खुद से ही मन में बनाना है, कैसे बनेगा उसकी और चलते हैं। अ, मैं बताता हूँ कहाँ गया ये, ये तो आपको पता ही होगा। डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बता दे रहा हूँ मैं। डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म अभी तो आपका फाइनल आंसर की नहीं आया है, तो फाइनल आंसर की बनने में टाइम लग रहा है। तो जो भी आपने क्लेम किया होंगे कि आंसर की गलत है, तो वो सॉल्यूशन देंगे आपको कि गलत है कि नहीं है, या सही है या गलत हो, या तुम सही हो या हम सही है, ऐसा ही होगा। तो, अ, पहली बार हो रहा है ये फाइनल आंसर की और आंसर की आ रहा है, ठीक है। तो इससे पहले नहीं होता था, तो इसलिए शायद टाइम लग सकता है। तो इसके बाद जो रिज़ल्ट अनाउंस हो जाएगा, रिज़ल्ट अनाउंस होने के बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं बता दे रहा हूँ, डिटेल एप्लीकेशन, ये डैफ है ना, इसे डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म बोलते हैं। इससे जिस दिन आप इंटरव्यू रहेंगे उनके हाथों में यही फॉर्म आपके रहेंगे, आपको कुछ अलग से नहीं रहेंगे, यही फॉर्म उनके हाथों में रहते हैं, डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म। इसमें आपको पर्टिकुलरली वो ये देखते हैं कि आप कौन से स्टेट से, वो फॉर्म रहता है, सिंपल सा फॉर्म है, आपको फिलअप करना है, ठीक है। तो आप कौन से स्टेट से हो वो देखते हैं, आपकी एज कितनी है ये देखेंगे, आपकी क्वालिफिकेशन, वर्क एक्सपीरियंस उसमें कॉलम रहता है वो देखते हैं, ठीक है। Why you want to join this course, ऐसे लिखना भी हो सकता है, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट बातें हैं। बाकी आप क्या बोलते हो और क्या आपसे क्वेश्चन करेंगे वो, वो देखना पड़ेगा आपको, खुद इंटरव्यू में आपको पता चलेगा। तो ये फॉर्म अच्छे से फिलअप करना, ठीक है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर्म है, क्योंकि यही फॉर्म आपके हर जगह मतलब आपके इंटरव्यू में रहेंगे। तो आपको मैं बता रहा था अभी कि आप अपनी ALLINE ASSESSMENT की प्रिपरेशन कैसे करो, तो उसी पे चलते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में चल रहा हूँ मैं।
मान लेता हूँ ये चूज़ करता हूँ मैं, डेवलपमेंट स्टडीज़ को ही चूज़ करता हूँ। इस पर व्यू डिटेल पे क्लिक किया। अब देख लो इंटेक्स है फिफ्टी, कितना कम है। तो यहाँ पर मैं जो भी स्टूडेंट ये वीडियो देख रहा है, मैं सभी को बोल रहा हूँ कि सारे ही स्टूडेंट को जिस प्रोग्राम में आप सिलेक्ट किए हो उस प्रोग्राम के डिटेल पढ़ लो एक बार। जिस भी प्रोग्राम में, जैसे कि पीजी प्रोग्राम में जाओ, मैं सब कुछ बता दे रहा हूँ आपको। यहाँ पर जिसको भी जो भी प्रोग्राम में सिलेक्ट हुआ, इसमें किसी में हुए हो, इसमें हुए हो या किसी भी, भी आप सिलेक्ट हो रहे हो, तो इसमें जाकर आप व्यू डिटेल देखकर अपना प्रोग्राम के बारे में डिटेल जानो। इसे पढ़ लोगे ना तो आपको बहुत ही अधिकतर समझ बढ़ेगी। और इस प्रोग्राम का सिलेबस एक बार ज़रूर देख लेना, देखने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है, इसे रटने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, एक बार देख लेना। और इस प्रोग्राम के सिलेबस को जब देखोगे, इस प्रोग्राम के डिस्क्रिप्शन के बारे में पढ़ोगे, तो जब अच्छे से पढ़ोगे तो आपको खुद एक क्वेश्चन नज़र आएगी। क्वेश्चन नज़र आना मतलब अगर आप सिलेबस पे देखोगे तो आप खुद एक क्वेश्चन बना लोगे कि क्या ये पूछेंगे तो मैं क्या बोलूँगा। अब अब मैं एक इनका सिलेबस दिखाता हूँ मैं। अब इंडस्ट्रियलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन एंड लेबर, अब ये टॉपिक है, हुँ? तो इसे पढ़ने के बाद आपके मन में तो ये तो क्वेश्चन उठ सकता है कि how industrialization, globalization and labour impact on development, बना दिया क्वेश्चन और क्या। अब आप बोलो इस पे। वैसे ही करके मैं सारे लोगों को यही सजेस्ट करूँगा कि अपने कोर्स के बारे में पढ़ो और कोर्स के बारे में लाइन बाय लाइन पढ़ना है इसको। ये मास्टर ऑफ आर्ट्स जो डेवलपमेंट स्टडीज़ है, देखो ये क्या बोल रहा है, program throw the light on the historical changes in the configuration of the state, markets, social institution and civil society. तो यहाँ पे पहला ही पॉइंट से मैं क्वेश्चन बना सकता हूँ कि क्या आपको हिस्टोरिकल चेंजेस दिखते हैं in development in the state, ठीक है, सोशल इंस्टीट्यूशन, सिविल सोसाइटी। तो ये क्वेश्चन बन गया और मैं बना दिया आपके लिए। तो ऐसे ही करके आपको खुद से सारे ही डिटेल पढ़ना है। मैं वीडियो लंबा ना हो जाए, बड़ा ना हो जाए, इसलिए मैं ज़्यादा बोल नहीं रहा हूँ, लेकिन आपको मैं समझा देना चाहता हूँ कि ये ज़रूर पढ़ना आप, ठीक है। टू इयर्स में क्या पढ़ाया जाएगा देख लो। This program equip the student to develop critical perspective in the analysis of development experience and their effect on the society. अब आपको ये ऐसे करके पूछ सकते हैं कि किसी एग्जाम्पल ले लिए, कोई सा भी डेवलपमेंट स्कीम या कुछ भी हो, उसका इफ़ेक्ट सोसाइटी में क्या हो रहा है, इसके बारे में आप बताओ, ठीक है। इफ़ेक्ट ऑन नेचुरल एनवायरनमेंट में क्या हो रहा है, तो ऐसे करके आपको खुद से पढ़कर क्वेश्चन बनाने हैं और आपको क्वेश्चन बनाकर खुद ही आंसर देने हैं। खुद को खुद से क्वेश्चन बनाओ और खुद क्या उस टॉपिक पे बोल पा रहे हो कि नहीं बोल पा रहे हो, दो तीन मिनट ऐसे ही करके प्रिपरेशन हो जाएगा आपकी, ठीक है। इसमें ना ही कोई गाइडेंस की ज़रूरत है। अगर आप जो हमेशा करंट अफेयर्स सुन रहा है, डेली न्यूज़ सुन रहा है, या अपने जो भी ग्रेजुएशन की हो, मास्टर्स की हो, उसकी अच्छे से पढ़ाई की हो, तो आपको कुछ ना कुछ तो आंसर निकाल ही लोगे और निकालना तो पड़ेगा ही आंसर, क्योंकि आपने खुद ही चूज़ किया है इस प्रोग्राम को। क्यों चूज़ किया है ये तो आप ही को पता होगा। तो इसी को ही चेक करना चाहते हैं आपके ONLINE ASSESSMENT वाले, ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू वाले, क्योंकि आपको वो सही जगह एडमिशन मिल रहा है कि नहीं। क्योंकि किसी किसी को आ, कोई भी एडमिशन ले लेता है, फिर जाकर सोचता है यार मैं गलत जगह एडमिशन ले लिया, मैं गलत कोर्स में एडमिशन ले लिया, मेरे लिए ये कोर्स नहीं था, ठीक है। ऐसा भी होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है। तो याद रखना इस बात को। तो इसका जो भी कॉन्सेप्ट थ्योरी एक सिलेबस की तौर से देख लो, ये ऑप्शनल है, चलो हटाओ इसको, मैंने इसी को क्वेश्चन उठा दिया था। डेवलपमेंट एंड सोशल जस्टिस, इस पे पढ़ो, ठीक है। स्टेट एंड डेमोक्रेसी, ये सब पढ़ना है आपको। ये पूछा जाएगा या नहीं जाएगा इसका मतलब नहीं है, लेकिन अगर इस पॉइंट पे आप कुछ बोल पा रहे हो तभी तो आप वहाँ पर जो आपका ONLINE ASSESSMENT होगा तभी तो आप बोल पाओगे, वरना क्या बोलोगे, ठीक है। तो यही मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि खुद से क्वेश्चन को बनाओ, खुद बोल पा रहे हो कि नहीं बोल पा रहे हो, और ख़ासकर जो भी प्रोग्राम में सिलेक्टेड हुए हो उससे रिलेटेड मैंने क्या बताया था आपको, प्रॉब्लम, सॉल्यूशन, करंट अफेयर्स, वो इशू का सॉल्यूशन क्या है आपको, या उससे रिलेटेड करंट अफेयर्स क्या है, और उससे उस इशू और डेवलपमेंट इशू क्या है, मतलब डेवलपमेंट में बोलते हैं उस प्रोग्राम से रिलेटेड कोई इशू के बारे में आपने सुना हो, ठीक है, वैसा वैसा कुछ करके, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट स्पेशलाइजेशन है, एक की बात नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए मैं एक जनरल आइडिया दे दिया हूँ कि ऐसे करके आपको तैयारी करनी है ONLINE ASSESSMENT के लिए। तो सभी को इसके बारे में पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये तो हुआ आपका ये। अब आते हैं online personal interview. The panel member interact with the candidate to understand the candidate motivation. देख लो यहाँ पर भी वो वही बात मैं बताया ना आपको, Candidate to understand the candidate motivation, interest and preparedness as well the basic subject language of the undergraduate studies, ठीक है। और candidate understand the social economic factor will also explore through the OPI. These are only indicative areas of the exploration of OPI. तो यहाँ पर आपको basic subject knowledge of under graduate studies के भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। Preparedness always the basic subject. सबसे पहले तो आपके मोटिवेशन ही देखेंगे वो, मोटिवेशन इंटरेस्ट क्या है आपको, जो भी आपने एमए प्रोग्राम के लिए अप्लाई किया है, ये सबसे ज़्यादा इनको इम्पैक्ट होता है किसी भी सिलेक्शन का। आपने ऐसा आंसर दे रहे हो कि why you want to join this course, ये सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे मुताबिक। अगर इसका अच्छा से आंसर दे पा रहे हो, अपने अंडर ग्रेजुएट कोर्स से रिलेट कर पा रहे हो, अपने एक्सपीरियंस से रिलेट कर पा रहे हो, अपने थिंकिंग से रिलेट कर पा रहे हो और वो आंसर में ट्रुथ है, तो समझ लो वो अच्छे मार्क्स मिलेंगे आपको। तो ये तैयारी कर लेना, अंडर ग्रेजुएट से भी पूछ सकते हैं, ठीक है। बेसिकली तो इनका यही रहता है मोटिवेशन, इंटरेस्ट, आप किसी भी प्रोग्राम के लिए अप्लाई किए हो। सोशल एंड इकोनॉमिक फैक्टर, ठीक है, candidate understanding of social and economic factor will also explore through OPI. Social और इकोनॉमिक फैक्टर भी जानना है, ठीक है। इनको ये भी पूछ लेते हैं कि आप इस प्रोग्राम का फीस कैसे भरोगे, ये सब भी पूछते हैं, ठीक है। सेल्फ है, डिपेंडेंट हो कि नहीं हो, ये सब क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे। तो ये बात तो रही। ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू के लिए मैं वीडियो लाऊंगा, आप परेशान मत हो, मैं सब लाऊंगा। इतना जो मैं बोला आप तैयारी करो अपने AONLINE ASSESSMENT के लिए। ओपीआई के लिए वीडियो जल्दी लाऊंगा। और ONLINE ASSESSMENT के लिए आप जितना नॉलेज गेन कर सकते हो करो। यहाँ पर नॉलेज की बात हो रही है, यहाँ पर आपको कोई प्रिपेयर स्पेसिफिक प्रिपरेशन करना नहीं है। नॉलेज कितना है, किसको कितने अच्छे से रिप्रेजेंट करता है उस बातों को, उस बातों को कितने अच्छे से समझ पा रहा है, यही आप उनको देखना है। और आपके जो भी प्रोग्राम में इंटरेस्टेड हो उसमें उसी से रिलेटेड मोस्टली प्रिपरेशन करना। तो okay friends, thank you for watching this video.